Hello friends, welcome back to colour of threads. आज मैं आपके साथ जो ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन शेयर करने वाली हूँ, इस डिज़ाइन को आप Palazzo Bottom, Sleeve और कुर्ती के दामन पर भी रेडी कर सकते हैं। मैं आपको ये Palazzo Bottom पर रेडी करके बताऊंगी, तो वीडियो शुरू करते हैं। तो डिज़ाइन रेडी करने के लिए ऐसे Palazzo में से ही मैंने आठ बाई आठ इंच का फैब्रिक कट किया है। इसके रॉन्ग साइड पर हमें फ्यूज़ पेपर चिपका देना है प्रेस के साथ। तो अब इस पर तिरछी लाइन ड्रॉ करनी है। पहले सेंटर में एक लाइन ड्रॉ कर लें।
ऐसे आपने एक इंच का गैप लेते हुए सारे फैब्रिक पर तिरछी लाइनें ड्रॉ कर लेनी है। अब इसी लाइनिंग के ऊपर इसे कट कर लेंगे। तो ऐसे आपने एक इंच की चौड़ाई में पट्टियों को कट करना है। अब इन पट्टियों को दोनों साइड से फोल्ड करते हुए इनकी उरे पट्टियाँ रेडी कर लेनी है।
तो सारे पीसेस को आपने ऐसे ही फोल्ड करते हुए किनारे पर सिलाई कर देनी है। अब हमने जो Fabric Patti रेडी की है, इस पट्टी पर हमें जिस तरफ सिलाई लगाई थी उस तरफ हमने लेस को इस तरीके से रखना है नीचे की ओर, और, और जो पट्टी पर पहले सिलाई लगाई थी बिल्कुल उसी सिलाई के ऊपर सिलाई करेंगे। तो सारी पट्टियों को आपने ऐसे ही लेस लगा के रेडी कर लेना है। और लेस लगने के बाद इन पट्टियों को हमें चार इंच के पीसेस में कट कर लेना है। और ये पट्टी की उल्टी वाली साइड है और ये वाली साइड सीधी वाली साइड है। इन पट्टियों को हमें यू शेप में रेडी करना है। इसके लिए पानी में सभी पट्टियों को ऐसे डिप करके निकाल लेंगे, जिससे ये पट्टियाँ सॉफ्ट हो जाएंगी। तो प्रेस के साथ इस पर हमें यू शेप रेडी करनी है। तो हल्का हल्का दोनों साइड से हमें ऐसे फोल्ड करते हुए इस पर प्रेस लगानी है।
तो ऐसे धीरे धीरे इसे घुमाते हुए इस पर हमें यू शेप रेडी कर लेनी है।
तो पट्टियाँ गीली होने के कारण ना ये काफ़ी इजीली मोल्ड हो जाएंगी। तो इस तरह से ना आपने सारे पीसेस को रेडी कर लेना है। यहाँ पर मैंने टोटल छः पीसेस को रेडी किया है Palazzo Bottom के डिज़ाइन के लिए। तो अब हमें ऐसे फ्लावर्स वाली कोई भी लेसेस ले लेनी है अपनी पसंद की, और इसमें से ऐसे फ्लावर्स को कट कर लेंगे। और Palazzo पैंट में से मैंने ऐसे डबल फोल्डेड दो इंच चौड़ी Fabric Patti को कट किया है, और लंबाई जितना भी Palazzo का बॉटम होगा तो उतना आपने ले लेना है। तो इस पर हमें एक लाइन ड्रॉ करनी है पौने इंच के गैप पर। खुली वाली साइड पर ये लाइन ड्रॉ करेंगे। अब इस लाइन के ऊपर जो हमने यू शेप रेडी की थी उसको ऐसे उल्टा करके रखेंगे और यहाँ से आपने एक इंच का गैप छोड़ना है। अब जो हमने लेस में से फ्लावर्स कट किए थे उनको ऐसे यू शेप के बीच में रखेंगे और ऊपर सिलाई कर देंगे। इसके साथ एक और शेप को रखेंगे और इसके सेंटर में भी फ्लावर्स को रखेंगे और इस पर सिलाई कर देंगे। तो सारी Fabric Patti के ऊपर आपने इस यू शेप को फ्लावर्स के साथ सेट कर लेना है। और सिलाई होने के बाद जो हमने नीचे की तरफ मार्जिन छोड़ा था पौने इंच का, उसे अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड करते हुए इस पर सिलाई कर देनी है।
अब इस पट्टी को ऐसे पलट के सीधा कर लेंगे और नीचे वाली साइड पर जो हमने फोल्डिंग की थी इस पर हमें सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर मैं सिलाई लगा रही हूँ, तो आप सिलाई की जगह तुरपाई भी कर सकती हैं। और सिलाई लगने के बाद ये हमारा सुंदर सा बॉर्डर रेडी हुआ है। अब इसे हमें Palazzo के बॉटम पर अटैच करना है, पर उससे पहले हमें बॉटम पर लेस लगानी है। तो ये ज़िगज़ैग वाली लेस को मैं इस पर लगाऊंगी। तो लेस लगाने के लिए नीचे से हाफ इंच का मार्जिन छोड़ेंगे और सिलाई लेस के बिल्कुल किनारे पर लगानी है। और लेस अटैच होने के बाद रेडी बॉर्डर को इस पर अटैच करना है। बॉर्डर को ऐसे उल्टा कर लेंगे और Palazzo की उल्टी साइड पर, मतलब नीचे वाली साइड पर आपने ऐसे रखना है बॉर्डर को और बिल्कुल थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए इस पर सिलाई करेंगे।
तो अगर आप स्लीव्स या Palazzo Bottom पर डिज़ाइन रेडी कर रहे हो अंडरग्राउंड लेस के साथ, तो इस ट्रिक के साथ आप लेस को अटैच करें, जिससे आपके डिज़ाइन के धागे नहीं निकलेंगे धुलने के बाद और आपका डिज़ाइन भी बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। तो ऐसे बिल्कुल पहले आपने किनारे पर सिलाई लगानी है। अब इस लेस को पलट के ऐसे नीचे वाली साइड पर फोल्ड कर देंगे और फोल्ड करने के बाद लेस के बिल्कुल किनारे पर सिलाई कर देंगे। और अब हमारा ये ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन रेडी हो चुका है और लेस भी देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ इस पर अटैच हुई है। और इसके रॉन्ग साइड पर आप देखिए जो हमने लेस लगाई थी, तो रॉन्ग साइड पर भी आपको कोई भी एक्स्ट्रा धागे वगैरह नहीं नज़र आ रहे हैं। सो फ्रेंड्स, ऐसी और ट्रिक्स सीखने के लिए हमारे इंस्टाग्राम पेज को ज़रूर फॉलो करें। तो अब मैं इसकी फ़िटिंग की सिलाई लगा के आपको दिखाती हूँ।
सो फिटिंग की सिलाई भी हमारी लग चुकी है। तो ये डिज़ाइन रेडी करने के लिए Palazzo लेंथ की आप जब कटिंग करेंगे तो दो इंच कम की लेंथ कट करें। सो फ्रेंड, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन ज़रूर हिट करें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।